नमस्कार, Lucknow University ने लगभग सभी अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बाद अब मेरिट लिस्ट निकाल दी है। बीए हुआ आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी पर आधारित हुआ, बीबीए हुआ, बीसीए हुआ, BCom, BCom honours, BLEd, BJMC, BSc agriculture, BSc mathematics, BSc biology, BVoc, BBA, BFA, LLB, इन सब कोर्सेज़ के लिए जो मेरिट लिस्ट है वो निकाल दी गई है। अब आगे की प्रक्रिया ये होगी कि आपको काउंसलिंग करवाना होगा। हालांकि काउंसलिंग के लिए अभी तक यूनिवर्सिटी ने गाइडलाइन नहीं निकाली है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब आपको मैं महत्वपूर्ण बातें बताता हूँ कि आप कैसे जानोगे आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। बीकॉम, बीकॉम ऑनर्स के आगे क्लिक here पे करिए क्लिक, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या है, मेरिट लिस्ट आपकी खुल के आपके सामने आ जाएगी, ठीक है। इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि जो यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ point, this is overall rank list of all candidates who had applied and appeared in UGET। मतलब बात यह है कि जो लोग एंट्रेंस एग्जामिनेशन में अपीयर हुए थे यहाँ पे उन सभी के बारे में डिटेल है। तो अगला सवाल आपकी तरफ से ये होना चाहिए कि हम कैसे जानेंगे कि हमारा सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। तो मैं आपको बता दूं, Lucknow University है बहुत चालाक। बात क्या है कि इसमें मैं आपको दिखा रहा हूँ, लास्ट वाले पेज पे मैं पहुँच रहा हूँ, कई हज़ार विद्यार्थियों ने एप्लीकेशन फॉर्म भरा हुआ है। जैसे मैं आपको लास्ट वाला दिखा रहा हूँ, रैंक जो है अट्ठासी सौ सत्तर, eight thousand eight hundred seventy, ये रैंक है। इतने लोगों ने अप्लाई किया है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन भी दिया हुआ है या एब्सेंट भी रहे हैं, तो लोगों ने एंट्रेंस एग्जामिनेशन दिया है। तो Lucknow University ऐसा कोई कट ऑफ अभी नहीं निकालेगी जिसके आधार पे आप ये जान पाओ कि आपका एडमिशन यूनिवर्सिटी कैंपस में हो रहा है या नहीं हो रहा है। Lucknow University से एफिलिएटेड लगभग 50 के आसपास कॉलेजेस हैं जो अच्छे कॉलेजेस नहीं हैं और प्राइवेट कॉलेजेस हैं। तो बात क्या है कि उनको अलग से एडमिशन मिल नहीं पाते हैं, कोई उन कॉलेजेस में एडमिशन लेने नहीं जाता है। तो Lucknow University इस बार, इस बार क्या पिछले वर्ष से शुरू है, सेंट्रलाइज्ड एडमिशन ले रही है। मतलब आपने अप्लाई Lucknow University के लिए किया है, इन केस आपकी रैंक ज़्यादा है और आपको Lucknow University नहीं मिल रही है तो आपको वो कॉलेजेस काउंसलिंग में अलॉट हो जाएंगे अगर आप चॉइस फिलिंग में उन कॉलेजेस को भरते हो। लेकिन आपने एंट्रेंस एग्जामिनेशन तो Lucknow University का दिया है, तो आपको सीट Lucknow University में मिलनी चाहिए। तो अब हम बात करते हैं कि कितनी रैंक होगी तो Lucknow University में सीट मिल सकती है, क्या कट ऑफ इसके लिए होनी चाहिए। तो मैं सबसे अब जो महत्वपूर्ण बात बताने जा रहा हूँ वह आप ध्यान से सुनिए। जैसे अगर Lucknow University के मेन कैंपस में बात करें, अगर बीकॉम और बीकॉम ऑनर्स कोर्स की बात ही करें तो मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ, एग्जैक्ट मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन बीकॉम की कुछ सीट्स होंगी Lucknow University में। जैसे हम मान लिए, हम मान रहे हैं यहाँ पे, हमको एग्जैक्ट मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं है, मान लीजिए इसमें 60 सीट्स हैं आपकी बीकॉम के लिए, या 60 में ये कहिए कि 40 सीट्स हैं रेगुलर के लिए और 40 सेल्फ फाइनेंस के लिए, तो बीकॉम के लिए 80 सीट्स हो गई। बीकॉम ऑनर्स के लिए भी मान लीजिए अगर ऐसा ही हो कि 80 सीट्स हैं या 40 40 सीट्स हैं या 60 40 सीट्स हैं, तो मान लीजिए 100 स्टूडेंट्स इसमें बीकॉम वाले हो गए और 100 स्टूडेंट्स बीकॉम ऑनर्स वाले हो गए। तो शुरुआत से आप अपनी रैंक जोड़ लीजिए, अगर आपकी रैंक उसमें से 200 के अंडर में है तब आप समझ लीजिए कि आपका चांस है कि आपको Lucknow University मिल जाए। मतलब मुझे सीट एग्जैक्ट नहीं पता, हो सकता है कि बीकॉम की ढाई ढाई सीट सौ सीट्स हों, ये, लेकिन मेन कैंपस की सीट्स आप देखिएगा अलग से, है ना। तो उसमें अगर हो सकता है इतनी सीट्स हो तो आप वो आ, आ, उसके विदिन अगर आपकी रैंक है तो एडमिशन हो जाएगा। अच्छा, उसमें भी क्या है कि आप अपनी वो चेक कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए ओवरऑल बी कॉम और बी कॉम ऑनर्स मिला के मान लीजिए तीन सौ अगर आपकी सीट्स हैं यूनिवर्सिटी कैंपस में तो 300 में 27 परसेंट रिजर्वेशन हो गया ओबीसी के लिए। तो अगर ये कंडीशन है तो 27 का आप 27 फीसदी अगर आप 300 का निकालेंगे तो 84 चौरासी के आसपास हो गया। तो आप जैसे ओबीसी जिसकी रैंक 84 तक है उसका सिलेक्शन हो सकता है। ऐसे ही अगर आप एससी या एसटी कैटेगरी से हैं तो जैसे 300 सीट्स में 10 परसेंट अगर एससी के लिए रिजर्व होती है तो आप टेन परसेंट वो भी देख लीजिए कि जैसे आपका एससी में तीस तक अगर आपकी रैंक है तब भी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो अब क्या बचा, फिर से आप वापस अपनी गिनती पे आइए कि ये परसेंटेज निकलने के बाद सत्ताईस परसेंट ये निकल जाएगा, दस परसेंट वो निकल जाएगा, साढ़े सात परसेंट वो निकल जाएगा, ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव परसेंट निकल गया। तो जनरल में 120 के आसपास अगर आपकी रैंक है तब 200 सीट वाले में एडमिशन हो पाएगा। ऐसे अगर हम बीए की बात करते हैं, जैसे मैं वापस जा रहा हूँ बीए एन ई पी यहाँ 2021 लिखा हुआ होना चाहिए मेरे हिसाब से। तो जैसे ये वाली मेरिट लिस्ट मैं डाउनलोड कर रहा हूँ, एक बार मैंने डाउनलोड कर ली, दोबारा आपको करके दिखा रहा हूँ। जैसे बीए में मेरे हिसाब से यूनिवर्सिटी कैंपस में सोलह सत्रह सौ सीट्स होती थी पहले जब बीए ऑनर्स होता था। हालांकि इस बार नोटिस दी गई है, बीए ऑनर्स का कुछ पता नहीं चल रहा है, शायद ये कोर्स इस बार हटा दिया गया है कैंपस से, तो उसकी सीट्स पता नहीं जोड़ी जाएंगी कि नहीं। ऐसे सोलह सत्रह सौ सीट्स थी तो उतने स्टूडेंट्स का हो जाता था। ऊपर से अपनी रैंक देख लीजिए, जिसकी सोलह सौ सत्रह सौ के अंदर होती थी उसका हो जाता था, कोई ना कोई सब्जेक्ट तो मिल ही जाती थी। और मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, बीए में इवन आपकी रैंक अगर तीन तीन हज़ार के आसपास भी हो ना, तभी आप काउंसलिंग के टाइम कैंपस चले जाइएगा। होता क्या है कि अमूमन कोई ना कोई ऐसी सब्जेक्ट्स होती हैं जिनमें स्टूडेंट्स कम अप्लाई करते हैं, तो आपको उन सब्जेक्ट में एडमिशन मिल जाता है। तो ये आप करके देख लीजिएगा। तो इसमें भी आप ऐसे ही आप देख लीजिए कि शुरुआत से जो 1500 1600 रैंक तक है उसमें आपका सिलेक्शन हो पाएगा। ऐसे ही हर कोर्स का मतलब यूनिवर्सिटी कैंपस में जितनी सीट्स हैं उसके रिस्पेक्ट में आप अपनी रैंक देख लीजिए। जैसे बीसीए में अगर मान लीजिए फोर्टी सीट्स हैं तो फोर्टी तक वालों का हो पाएगा, आगे दस बीस और जोड़ लीजिए वैसे हो पाएगा। बीबीए में अगर मान लीजिए साठ सीट हैं तो साठ तक वालों का ही हो पाएगा। बीएससी एग्रीकल्चर का कोई कैंपस में कोई भी सीट्स नहीं है, बीजेएमसी की कैंपस में कोई भी सीट नहीं है, बीएलएड की भी शायद कोई सीट नहीं, या मे बी अगर कोर्स शुरू हो गया हो प्रोग्राम तो उसके बारे में मैं नहीं कह सकता। बी वॉक वगैरह में भी देख लीजिए, बी वॉक में दो प्रोग्राम है इस बार शायद, एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का है और एक शायद रिन्यूएबल एनर्जी का था पहले, तो बी वॉक रिन्यूएबल एनर्जी का ये उसकी लिस्ट है। तो इसमें तो खैर ट्वेंटी सिक्स लोगों ने ही अप्लाई किया हुआ है, एंट्रेंस दिया हुआ है, तो सबका हो गया इसमें तो खैर कोई बात ही नहीं है। तो इस तरह आप अपनी रैंक के हिसाब से अंदाज़ा लगा लीजिए। अब बात करते हैं कि काउंसलिंग का क्या प्रोसेस है। तो काउंसलिंग के लिए एक नोटिस निकाली जाएगी, उसमें बताया जाएगा कि इतने रैंक से लेकर इतने रैंक वालों की बीए की काउंसलिंग इस दिन होनी है, बीकॉम की काउंसलिंग इस दिन होनी है, बीएससी की काउंसलिंग इस दिन होनी है। तो उसमें देखिए ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको उसके पहले काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है। रजिस्ट्रेशन के समय आपको काउंसलिंग में कुछ फ़ीस पेमेंट करनी होगी। पिछले वर्ष शायद ये फ़ीस 1200 के आसपास थी, 1200 या साढ़े बारह सौ थी, बारह सौ पचास रुपये। तो उसमें होता क्या है कि आप काउंसलिंग करवाते हैं तो ढाई सौ या दो सौ आपका काउंसलिंग का चार्ज हो गया, और इन केस अगर आपको कोई सीट अलॉट नहीं होती है तो बाकी एक हज़ार रुपये रिफंड हो जाते हैं। लेकिन छात्र करते क्या है, क्योंकि आप लालच में रहते हैं कि आप लालच में क्या रहते हैं, आप परेशान हो जाते हैं कि आप सोचते हैं एटलीस्ट कहीं ना कहीं एडमिशन हो ही जाए। तो उसके चक्कर में आप जो उसमें लिस्ट होती है चॉइस फिलिंग, आप बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस कर देते हैं जिनमें आप एडमिशन बाद में नहीं भी लेना चाहते हैं, तो उस कंडीशन में आपकी कोई भी फीस रिफंड नहीं होती। तो ये बात विशेष ध्यान दीजिएगा। ऑनलाइन काउंसलिंग के पहले अगर मैं कोई वीडियो ना भी बनाऊँ तो ये विशेष ध्यान दीजिएगा कि अगर आपको प्राइवेट कॉलेज लेना होगा और आपकी रैंक ज़्यादा होगी तभी आप काउंसलिंग करवाइएगा, वरना अगर आपकी रैंक ज़्यादा है, आपको लग रहा है बीए में आपकी रैंक पच्चीस सौ के ऊपर है या आपको लग रहा है बीकॉम में आपकी रैंक एक हज़ार के ऊपर है, तो सिंपल सी बात है आपका एडमिशन कैंपस में हो नहीं पाएगा। तो इस स्थिति में काउंसलिंग करवाने का कोई मतलब नहीं है। और अगर आप काउंसलिंग करवा भी रहे हैं तो बहुत ज़्यादा चॉइस फिलिंग मत करिएगा। चॉइस फिलिंग में जो भी आपको गवर्नमेंट कॉलेज दिखें, दो तीन गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं इसमें सेंट्रलाइज्ड एडमिशन प्रोसेस में, मैंने लास्ट ईयर किसी वीडियो में बताया था, शायद इस बार भी मैं आपको बता दूंगा। तो उनमें आपको एडमिशन मिले तो ठीक है, या तो मेन कैंपस मिले तो सबसे बढ़िया, वरना प्राइवेट कॉलेज आप चॉइस फिलिंग में भरिएगा ही मत, मेरी ये बात मान लीजिएगा। अगर आपको वैसे भी उनमें एडमिशन चाहिए तो आप बाहर से जाकर उन कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन भी ले सकते हैं। तो ये आप करके देख लीजिए, बाकी आपकी मर्जी। और बाकी आपके जो इससे जुड़े सवाल हैं वो कमेंट बॉक्स में छोड़ जाइए। आप ये मत पूछिएगा कि मेरी रैंक कितनी है, मेरे नंबर इतने हैं तो मेरा एडमिशन होगा कि नहीं होगा, क्योंकि मैंने बता दिया कि एग्जैक्ट Lucknow University की अब कोई कट ऑफ नहीं आती है। Lucknow University करता क्या है, रैंक वाइज काउंसलिंग करवाता है। अब तो सेंट्रलाइज्ड काउंसलिंग हो रही है दो साल से, तो एक तरह से लूट हो रही है, तो आप समझ ही नहीं पाएंगे कितने रैंक वालों का हुआ कितने का नहीं हो रहा है। तो ये चीज़ आप देख लीजिएगा। बाकी अपने हिसाब से जो सवाल हों वाजिब सवाल कमेंट बॉक्स में छोड़ जाइए। स्टे ट्यून रहिए the university connection पर। धन्यवाद, नमस्कार।